तो लास्ट वीडियो में हमारी ड्रैगन आर्मी कंप्लीट हो चुकी थी। जितने भी हमारे पास ड्रैगन एग्स थे हमने सारे इंक्यूबेट कर लिए एंड बहुत ज्यादा खतरनाक खतरनाक dragons हमें मिले। तो हमारी ड्रैगन आर्मी कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन अभी भी इस वर्ल्ड में बहुत सारे dragons हैं जिनके एग्स छुपे हुए हैं एंड इन सब एग को ढूंढना काफी ज्यादा जो है मुश्किल होने वाला है, क्योंकि सारे जो हैं अब रेयर एग्स हैं एंड बहुत ज्यादा हमें खतरों का भी सामना करना पड़ सकता है। तो फाइनली आज टाइम आ चुका है फिर से एडवेंचर पर जाने का एंड आज का एडवेंचर बहुत ज्यादा खतरनाक होने वाला है। तो वीडियो पूरी देखना, पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर से करना। हंड्रेड के के काफी करीब है तो सब्सक्राइब कर देना। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ बिना किसी देरी के। ऑलराइट गेमर्स, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Dragon vs Vikings में। तो ये कहानी शुरू हुई थी जब हमारा विलेज डिस्ट्रॉय कर दिया गया था एंड हम बहुत ज़्यादा बेबस थे, लेकिन आज हमारी ड्रैगन आर्मी कंप्लीट हो चुकी है। हमारे पास बहुत सारे dragons हैं एंड अब हम जो है एक पावरफुल Vikings हैं। एंड इस जर्नी में हमने इस वर्ल्ड को बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर किया है, लेकिन अभी भी इस वर्ल्ड में बहुत सारी मिस्ट्री छुपी हुई है, बहुत सारे बॉसेस हैं इस वर्ल्ड में। तो आज हम जाने वाले हैं कुछ ड्रैगन एग्स को लेने के लिए एंड उसके लिए हमें जाना होगा डार्क लैंड्स में एंड वहां पर हमें मिलेगा लाइकन डंजन। तो वहां पर हमें एक लाइकन ड्रैगन मिलेगा एंड उसके साथ ही बहुत ज्यादा डेंजरस ड्रैगन मिलेंगे हमें डार्क लैंड्स में। तो आज की जर्नी काफी ज्यादा जो है खतरनाक होने वाली है, काफी मजा आने वाला है आज के वीडियो में। एंड ये देख सकते हो आप कितने सारे dragons हो चुके हैं हमारे पास। मैंने बहुत सारे ड्रैगन पेडेस्टल और बना लिए हैं, क्योंकि लास्ट शायद फोर्टीन ही थे ना अपने पास, सोलह और बना लिए मैंने, तो टोटल थर्टी हो चुके हैं हमारे पास ड्रैगन पेडेस्टल, हमारा स्टोरेज रूम। एंड ये हमने बनाया था हॉल जिसके अंदर हम रखने वाले हैं ड्रैगन पेडेस्टल। तो इसके ना फर्श का मैंने सारा काम कंप्लीट कर दिया है एंड मुझे लग रहा है कि यार ये हॉल बहुत ज़्यादा छोटा पड़ने वाला है, तो इसको ना हम बड़ा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी तो कोई बात नहीं, जितने मेरे पास पेडेस्टल हैं उस पर सारे dragons रख लेते हैं एंड बाकी हम बाद में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी यहाँ पे। तो एक बार तो मैं रोज में रख देता हूँ सारे, अगर बीच में मैं जगह छोड़ूंगा ना तो मुझे नहीं लग रहा है कि यार dragons आ पाएंगे सारे। तो यहाँ पर ना एक बार तो सारी रख लेता हूँ मैं पेडेस्टल एंड पीछे मैं ना एक ब्लॉक छोड़ रहा हूँ, क्योंकि जब मेरे पास वाइट कंक्रीट और आ जाएंगे, क्योंकि जितने थे मैंने फर्श पर लगा दिए हैं, थोड़े बहुत वाइट कंक्रीट में और लेकर आऊंगा, तो इनको ना पीछे एक दीवार बना देंगे, तो वुड से थोड़ा सा लुक चेंज हो जाएगा एंड काफी ज्यादा जो है खतरनाक भी लगेगा ये। तो एक काम करते हैं, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं dragons को रखना। तो आप dragons भी देख लेना हमारे पास कौन कौन से हैं। तो ये है ड्रोगोन नाइट फ्यूरी, दूसरा है हमारा फ्लेम फ्यूरी जो कि हमारा सबसे मेन ड्रैगन है टूथलेस, एंड उसके बाद है शेडो फ्यूरी, लाइट फ्यूरी हमारी एंजल काफी क्यूट सी, एंड उसके बाद है ओशन वाटर फ्यूरी, एंड ये है हमारा स्टॉर्म फ्यूरी, Then forest fury and सबसे लास्ट में हमने रखा है कंकाल को, जो कि है बोन फ्यूरी। तो फ्यूरी dragons के नाम तो मुझे याद है क्योंकि यार सारे स्पेशल dragons हैं, वैसे सारे अच्छे dragons हैं, बट फ्यूरीज मतलब एक फ्यूरी आर्मी है हमारी पूरी। तो बाकी के dragons मैं फटाफट यहाँ पे रख लेता हूँ एक बार, तो बाद में ना इनको हम आराम से कभी, वैसे आपने देख ही लिए हैं सारे dragons, तो फटाफट से सारे dragons को मैं रखता हूँ यहाँ पे। उसके बाद हम देखेंगे कि यार हमें और कितने सारे पेडेस्टल की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो अभी मैं रखता हूँ सारे dragons को यहाँ पर। सबसे आखिर में यहाँ पर रख देते हैं हल्क को एंड हमारे सारे dragons आ चुके हैं पेडेस्टल पर। अभी भी बहुत सारे dragons बच गए हैं, बट मेरे हिसाब से थर्टी dragons आ चुके हैं एंड बाकी के हम बाद में इसको एक्सटेंड कर लेंगे एंड थोड़े बहुत पेडेस्टल मुझे और बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर मैंने स्नो को रख दिया है क्योंकि यार थोड़े अलग अलग dragons होने चाहिए, समझ में भी आने चाहिए एंड काफ़ी ज़बरदस्त हॉल है यार। आप लोग बताना कि यार आप लोगों को ये हॉल कैसा लग रहा है। एक दिक्कत है बस, थोड़ा सा दूर जाते हैं ना तो इनके आइकन्स हमें नहीं दिखते हैं, दूर से भी दिखते हैं ना तो काफ़ी सही रहता, बट ठीक है जो है काफ़ी अच्छा है। एंड बचे हुए dragons को हम फिलहाल तो जो है अपने और भी स्टोरेज के अंदर रखने वाले हैं। तो पांच dragons बचे हैं सिर्फ एंड एक ड्रैगन जो है मैं अपने साथ रखने वाला हूँ आज के एडवेंचर के लिए, वो होने वाला है वुल्फी। तो एक काम करेंगे ना, जब भी हम एडवेंचर में जाएंगे हर एपिसोड के लिए एक अलग अलग ड्रैगन यूज़ करेंगे ताकि ना एक फ्रेशनेस बनी रहे एंड काफ़ी मज़ा आएगा यार सारे dragons को यूज़ करने में, क्योंकि सारे dragons ना काफ़ी एक से बढ़कर एक हैं। एंड एनविल को एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, क्योंकि ना पता नहीं एनविल वहाँ पर क्या ही कर रहा है भाई, इसको भूल गया था मैं। तो इसको एक काम करते हैं यहाँ पर रख लेते हैं एंड अपनी पिकेक्स को ना मैं थोड़ा बहुत रिपेयर कर लेता हूँ, क्योंकि भाई पिकेक्स की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो ये काम कर लेते हैं, उसके बाद हम जा सकते हैं आराम से एडवेंचर पर। तो डायमंड मेरे यहाँ पर हो गए एंड पिकेक्स रखते हैं, छः की कॉस्ट है बट ठीक है हमारा काम हो गया पिकेक्स। एंड मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, मेरे 87 एक्सपी लेवल है बट मैंने अभी तक एन्चेंटमेंट टेबल नहीं बनाई यार, ज़रूरत ही नहीं लग रही थी मुझे। बट एक काम करेंगे एन्चेंटमेंट टेबल भी बना देंगे, क्योंकि हमारे पिकेक्स एंड एक्स ये ना अच्छे एन्चेंटमेंट नहीं है यार इनके ऊपर। बाकी अपना आर्मर और ये सारे सब तगड़े हैं। ओके, तो अब टाइम आ चुका है डार्क लैंड्स वर्ल्ड में जाने का, क्योंकि वहीं पर हमें मिलेगा रास्ता लाइकन डंजन में जाने का। तो उसके लिए हमें ढूंढना होगा ओबेलिस्क एंड वो इस वर्ल्ड में जगह जगह पे है। तो देखते हैं कहाँ पर हमें मिल सकता है वो। एक ब्लैक कलर का स्ट्रक्चर होगा जिसके थ्रू हम जा सकेंगे डार्क लैंड्स वर्ल्ड में। सो यार बहुत ज़्यादा भटकने के बाद फाइनली हमें ओबेलिस्क मिल गया है एंड इसके थ्रू हम जाएंगे डार्क वर्ल्ड डायमेंशन में एंड वो एक तरह से अलग ही एक डार्क दुनिया है। तो एक सेकेंड, ये गाय क्या देख रही है, इधर आ, चल निकल यहाँ से, मेरे साथ साथ पता नहीं डार्क वर्ल्ड में आ जाएगी। एक सेकेंड, ये वापस कहाँ आ गई, बात समझ में नहीं आ रही तेरे को, चल निकल यहाँ से।
ओके ये तो ऐसे ही करती रहेगी। चलते हैं हम सीधा डार्क लैंड डायमेंशन में। एंड ये देखो भाई कितना ज़बरदस्त डायमेंशन है एंड पूरा डार्क है। वैसे हम फायर नेशन डायमेंशन में गए थे ना, सेम उसी टाइप का है, बट ये ना थोड़ा सा खतरनाक है क्योंकि यहाँ पर है बहुत सारे वुल्फ्स जो कि ना बहुत ज़्यादा डेंजरस होने वाले हैं। तो हमें ना थोड़ा सा आराम आराम से यहाँ पे देखना पड़ेगा। एंड सामने की तरफ ही मुझे एक टेम्पल टाइप दिख रहा है। वेट, वहाँ पर चल के देखते हैं कि यार आखिर वहाँ पर है क्या। एंड ये क्या रोशनी आ रही है, शायद से ओके, शायद से हमारे आर्मर से आ रही है ये। तो ये ना एक पिरामिड टाइप का बना हुआ है एंड इसके अंदर चल के देखते हैं कि है क्या। यहाँ पे एक ताबूत पड़ा हुआ है एंड बहुत ज़्यादा डरावनी जगह है ये। तो पहले तो मैं टॉर्चेस ले लिए मैंने हाथ में ताकि ना यहाँ पे दिखती रहे चीज़ें। वेट, यहाँ पे एक चेस्ट खाली है यार। एंड ये ताबूत किसका है भाई, किसको दफन कर रखा है? खाली है ये तो, बट ये ना काफ़ी ज़्यादा डरावना है यहाँ पर। एंड बाहर तो मुझे लग रहा है कि नाइट भी हो गई, इस वर्ल्ड में नाइट भी होती है। वेट, ये कौन सा एग है? मम्मी एग। ओके, तो हमें एक मम्मी ड्रैगन मिला है। तो ड्रैगन एग्स मिलने की शुरुआत हो चुकी है। एंड इस वर्ल्ड में जितने भी हमें ड्रैगन एग्स मिलेंगे ना, सारे बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाले हैं। तो शुरुआत हो चुकी है मम्मी एग से एंड आगे चल के देखते हैं कि हमें कौन कौन से और ड्रैगन एग्स मिलने वाले हैं। क्योंकि यहाँ पर एक सेकंड, यहाँ पर तो बहुत सारे वुल्फ जमा हुए हैं। एंड हाँ, इन सब वुल्फ को हमें मारना भी पड़ेगा क्योंकि इनको मारने से हमें लाइकन डंजन की की मिलने वाली है। तो इनके साथ हमारी फाइट तो होगी। एंड ये ज़्यादा ओके एक बार में ही चला गए तो यार ज़्यादा दिक्कत देने वाले है नहीं मुझे लग रहा है। तो एक सेकेंड, आजा बेटा। ओके, अब सही पड़ी है भाई। पहले दो दो का डैमेज मिल रहा था सिर्फ इसको। एंड ये गया। तो एक बार में हम एक हिट में जो है एक वुल्फ को ख़त्म कर सकते हैं, तो काफ़ी सही है। काफ़ी जल्दी हमें कीज मिल जाएगी। वैसे अभी तो नहीं मिली है, अनलकी रहे अभी शुरुआत में तो हम। एंड इस साइड में देखो भाई, ये क्या चीज़ है, बैट है शायद से, पर इतना बड़ा बैट। ओके, एंड यहाँ पर चारों तरफ बैट्स उड़ रहे हैं एंड सूरज ढलने वाला है, नाइट होने वाली है। एंड यहाँ पर लावा भी बहुत सारा है। ठीक है, थोड़ा बहुत यहाँ पे एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं हमें क्या क्या मिल सकता है यहाँ से। एंड खतरे भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हैं। आ जा बेटा, गया ये। ठीक है, अभी तक तो हमें की नहीं मिली है, बट यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा वुल्फ्स हैं, तो बहुत जल्दी जो है हमें की मिल जाएगी, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। एंड इनकी आवाज़ बहुत डरावनी है। ओके, ये भी गया, चलो ठीक है। तो बैट्स एंड वुल्फ्स भाई एक साथ मत आओ यार, दिक्कत हो जाती है। वैसे इतना डैमेज इनका है नहीं हाई, बट चलो ठीक है। अब ना थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं यहाँ पे एंड अपनी वुल्फी के साथ करेंगे थोड़ा सा एक्सप्लोर।
ओके तो सामने की तरफ ना मुझे एक स्ट्रक्चर दिख रहा है एंड देखते हैं वहां चल के कि वहां पर है क्या। एंड वुल्फी को तो भाई अपने ऑर्ब के अंदर ले लेते हैं, क्योंकि वुल्फी भाई किसी पे भी, एक सेकंड ये क्या हुआ, ये कैसा ग्लिच था भाई, उड़ते उड़ते अचानक से नीचे आ गई यार वुल्फी। चलो कोई नहीं, अभी चलते हैं फटाफट से उस स्ट्रक्चर के पास एंड देखते हैं कि वहां पर है क्या आखिरकार। ये एंड ये ना थोड़ा सा एरेना टाइप का बना हुआ है जहां पर फाइट्स होती है ना। एंड ये क्या चीज है, वेट, ओके यहाँ पर और तो कुछ भी नहीं है, ये बना हुआ है सर्बेरस ओबेलिस्क। ओके ओके इसको राइट क्लिक करने पर कोई तो मॉब स्पॉन हो रहा है। वेट, यहाँ पर मैं शील्ड ले लेता हूँ एंड ये तो हाइड्रा है, तो फटाफट से इसको मारते हैं। एंड भाई ये तो बहुत जल्दी मर गया, मुझे लगा तगड़ी फाइट होगी यहाँ पर। एंड इसने फायर एसेंस ड्रॉप किए हैं जिनकी हमें अब जरूरत है नहीं, क्योंकि इनसे बनता है फ्लेम फ्यूरी एंड वो हमने पहले ही बना लिया है। बर्न्ड क्वार्ट्ज है यहाँ पे एंड सर्बेरस हेड भी है, तो इसको हम पहन तो नहीं सकते हैं but as a trophy show piece हमारे काम आ जाएगा। तो यार ठीक है, इसने कुछ चीज़ें चलो ड्रॉप तो करी है। तो अभी एक काम करते हैं, यहाँ से निकलते हैं, थोड़ा सा आसपास का एरिया और देखते हैं कि यहाँ पर हम लाइकन डंजन का डोर हमें कहाँ मिल सकता है। एंड और भी यहाँ पे ड्रैगन एक्स है तो वो भी हमें ढूंढने हैं यहाँ पर। तो शायद से हमें यहाँ पर एक ड्रैगन का नेस्ट और मिल चुका है। एंड ये ना भाई डार्क जगह पे थोड़ा सा एकदम रंग बिरंगा देख के दूर से ही दिख गया था मुझे। एंड वुल्फी आ क्यों नहीं रहा है, आ गया भाई। यहाँ पे ना थोड़ा सा लैग भी हो जाता है कभी कभी, तो ये भी दिक्कत होती है। एंड यहाँ पर ना सारे टेबल वेबल जमे हुए हैं। एंड ये क्या चीज़ है, बुक शेल्फ है। तो भाई यहाँ पे है क्या, पार्टी चल रही थी क्या यहाँ पे कोई? ओके इस साइड पे भी बुक शेल्फ है, तो बुक शेल्फ हम निकाल सकते हैं क्या? ओके निकाल सकते हैं, तो मैंने ले ली है। एंड यहाँ से हो जाएगा अपना काम। वैसे इनको सजा देंगे हम घर जाके। वेट, यहाँ पे ये रहा ड्रैगन एग। ओके ये है वैम्पायर एग। तो यार वैम्पायर ड्रैगन का एग मिला है हमें, एक मम्मी मिला है, एक वैम्पायर मिला है, दोनों ही काफी खतरनाक dragons मिले हैं। तो एक बार ना थोड़ी सी इन्वेंट्री खाली कर देते हैं, बैकपैक के अंदर अपन चीजें डाल देते हैं यार जिनकी जरूरत नहीं है, थोड़ी बहुत इन्वेंट्री खाली हो जाएगी तो ठीक है, ये काम हो गया है। एंड ये जगह ना बहुत ज़्यादा डरावनी लग रही है। तो यहाँ पर वैम्पायर्स पार्टी करते हैं ऐसा लग रहा है, टेबल वेबल कुर्सियाँ सब जमा रखी है यहाँ पर। तो कोई बात नहीं, अब हमारे पास भी एक वैम्पायर एग आ चुका है। एंड यहाँ पर जगह काफ़ी, भाई मेरे को यार ये जगह बहुत ज़्यादा डरावनी लग रही है। एंड यहाँ पर नाइट भी हो चुकी है, तो एक काम करते हैं थोड़ा बहुत और एक्सप्लोर करते हैं अपने वुल्फी के साथ एंड देखते हैं। एंड यहाँ पर बादल भी आ चुके हैं भाई, मॉर्निंग होने देते हैं। एंड ओके इस वुल्फ को तो हमारी वुल्फी ने ही निपटा दिया। एंड वुल्फी को मैं इसलिए भी लेके आया था क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे वुल्फ हैं, तो वुल्फी भाई इनको खाएगी तो इस थोड़ा बहुत भाईचारा बढ़ेगा इनका। तो एक काम करते हैं, अभी थोड़ा सा और एरिया एक्सप्लोर करते हैं।
तो यार यहाँ पर मुझे ना एक विलेज दिखा है जो कि ना बहुत ज़्यादा डरावना है। तो यहाँ पर एक ओके ये स्ट्रक्चर है, इसके अंदर चल के देखते हैं। ओके यहाँ से हम नीचे जा सकते हैं एंड यहाँ पर स्पाइडर्स हैं। तो ये, ये तो गया स्पाइडर एंड यहाँ पर स्पाइडर की सेना पड़ी हुई है। कितने सारे स्पॉनर है यहाँ पर। तो चलो इनको तो मैंने ख़त्म कर दिया। वैसे स्पाइडर ज़ॉम्बीज़ ये हमें ज़्यादा दिक्कत देते नहीं है अब, क्योंकि अब ना इनके लिए हम ओवर पावर्ड शब्द सही होगा। तो इन सभी को तो मैंने ख़त्म कर दिया है। एंड यहाँ पर हमें हो सकता है और कुछ मिल जाए, क्योंकि ऐसे ही तो स्ट्रक्चर नहीं बना होगा यहाँ पर। ओके ये तो गए एंड यहाँ पर लास्ट स्पॉनर बचा है, ये भी ख़त्म एंड स्पाइडर भी गया। चलो ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं कि क्या क्या है यहाँ। ओके यहाँ पर ज़ॉम्बी है के, तो हमें मिले हैं मम्मी, वैम्पायर एंड ज़ॉम्बी। भाई क्या ही dragons मिले हैं, तीनों तगड़े तगड़े। ठीक है, यहाँ पर हमें ड्रैगन मिल चुके हैं। अभी एक काम करते हैं, यहाँ से निकलते हैं हम एंड थोड़े बहुत वुल्फ्स को मारते हैं ताकि हमें कीज मिल जाए। एंड ये क्या है, ग्रेव स्टोन। ठीक है, ग्रेव स्टोन ले लेते हैं, सजाने में काम आएगा हमारे घर पे, काफ़ी तगड़े लगेंगे ये। तो यहाँ पर तो वैसे डार्क ज़्यादा है तो इतने दिख नहीं रहे हैं सही से। एंड एक सेकेंड, ये वुल्फ देखो तो गया ये। एंड मुझे ना अब बहुत सारे वुल्फ्स को मारने हैं एंड बहुत सारे वुल्फ मेरे पीछे आ चुके हैं, तो इनको मारने से हमें कीज मिल जाएगी। तो आ जाओ सब आ जाओ। तो यार बहुत सारे वुल्फ को मैंने मार दिया है एंड यहाँ पर मुझे तीनों टीयर की डंजन कीज मिल चुकी है। तो हमारा काम हो गया है। अब हमें क्या करना है, सिर्फ जो है ढूंढना है यहाँ पर लाइकन डंजन डोर को। तो मैं थोड़े बहुत और वुल्फ को मारते ही निकलता हूँ। वैसे इनको मारूंगा तो मारता ही रहूंगा, बहुत सारे हैं यहाँ पर। तो अब ढूंढने के लिए चलते हैं फटाफट से लाइकन डंजन डोर को। ओके तो फाइनली हमें मिल चुका है lycan dungeon door and tier three की की के साथ हम जाने वाले हैं इसके अंदर, क्योंकि सारी ओपी लूट्स टीयर थ्री के अंदर ही मिलती है। ओके फाइनली हम पहुंच चुके हैं एंड यहाँ पर हमारे स्वागत के लिए तैयार है कुछ वुल्फ्स। तो जल्दी से हमें जो है लास्ट डोर तक पहुंचना होगा, जहां पे हमें एक रूम मिलेगा जिसके अंदर हमें सारी प्रीशियस आइटम मिलने वाले हैं वहां पर। तो देखते हैं क्या क्या मिलता है। उससे पहले यहाँ पर डोर है एंड यहाँ पर वुल्फ तो है। ये क्या चीज है, वेयर वुल्फ। एंड शायद से इन वेयर वुल्फ को मारने पर हमें मिलेंगी हैवी डोर की, क्योंकि सारे डंजन में एक इस टाइप का बॉस तो होता ही है जिसको मारने पे हमें हैवी डोर कीज मिलती है। यस मिल गई है। तो इनको मारने से हमें हैवी डोर की मिलेगी एंड सामने की तरफ हैवी डोर है एंड दोनों तरफ छोटे छोटे डोर्स हैं। तो इसको हम ओपन करते हैं एंड यहाँ पर बहुत सारे डोर्स हैं, मतलब बहुत सारी कीज हमें लेके आनी पड़ेगी। तो इस साइड चलते हैं हम एंड देखते हैं कि कितने हमें हैवी डोर की चाहिए होगी। तो ठीक है, एंड यहाँ पर एक और वेयरवुल्फ है, तो फटाफट से इन सभी को मारता हूँ मैं।
तो इसके साथ ही मुझे ना आठ हैवी डोर कीज मिल चुकी है, तो यहाँ से निकलते हैं। ओके, तो उस डोर से हम घुसे, पूरा राउंड ले गए, इस डोर से निकल गए। एंड जितनी हमें हैवी डोर की चाहिए थी सारी मिल चुकी है, मुझे लग रहा है ज़्यादा ही मिल गई है। तो यहाँ पर ओपन करते हैं सारे डोर्स को। एंड यहाँ पर बहुत सारे डोर्स है भाई, कितने ज़्यादा डोर्स बना रखे हैं यहाँ पर। तो शायद से ये ओके, ये लास्ट है। एंड यहाँ पर मुझे रूम दिख रहा है, तो यहाँ पर हमें मिलने वाला है लाइकन ड्रैगन एग। तो इसको ना ओपन करते हैं। एंड यस, सामने की तरफ ही चेस्ट पड़ी हुई है। एंड यहाँ पर बहुत सारे वुल्फ्स हैं, तो पहले तो मारता हूँ मैं इन सभी को। भाई इन वुल्फ्स ने परेशान कर दिया इस पूरे वर्ल्ड में। एंड आजा भाई, चलो वुल्फ सारे खत्म हो चुके हैं। एंड यहाँ पर बहुत सारे ड्रैगन ब्रेजियर्स पड़े हुए हैं। एंड सामने की तरफ सो रहा है लाइकन ड्रैगन। ओके, ये लाइकन ड्रैगन है, यस ये लाइकन ड्रैगन ही है। तो ओके एक सेकेंड, ये रहा लाइकन ड्रैगन, लेवल 50 का ही है ये। एंड लेवल 100 पे तो ओके, इसका एक भी यहीं पे है, तो इसको निकाल लेते हैं एक को। एंड देन चेस्ट के अंदर देखते हैं कि क्या क्या पड़े हुए हैं। एंड चेस्ट कितनी ज़बरदस्त है ये। तो यहाँ पर एक लाइकन बो है, एक स्वॉर्ड है एंड एक है लाइकन की शील्ड। चलो तीन चीज़ें हो गई। एंड इसको भी निकाल ही लेते हैं भाई, ये चेस्ट मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। तो एक पहले तो एक काम करता हूँ मैं यार, इन्वेंट्री थोड़ी सी खाली कर लेता हूँ, सारे बैकपैक में डाल लेते हैं। ओके, तो इन्वेंट्री तो शॉर्ट हो चुकी है। एंड ये तो शायद दोनों पोर्टल्स हैं। एंड ये रहा यहाँ पर आर्मर स्टैंड एंड इसके ऊपर पूरा लाइकन आर्मर सेट है। तो ओके, चेस्ट प्लेट आ चुकी है एंड एन्चेंटेड नहीं है ये तो चलो कोई नहीं, अपन एन्चेंट कर लेंगे इनको। बट ये ना काफ़ी ज़बरदस्त आर्मर सेट होने वाला है। तो ये तो हमने निकाल लिया, ये बाहर जाने का रास्ता है। बट यहाँ पर और भी चेस्ट है, खाली है, ये भी खाली है भाई, दोनों ही खाली है। चलो कोई नहीं, चेस्ट तो ले ही लेते हैं, क्योंकि ये ना यहाँ पे चेस्ट काफ़ी ज़बरदस्त है यार, ये लाइकन चेस्ट जो है ना। एंड यहाँ पर एक सेकेंड ऊपर चल के देखे क्या, ओके नीचे ना गिर जाऊँ मैं बस। तो कुछ भी नहीं है आसपास का एरिया भाई, यहाँ पे एक मेज टाइप बना हुआ है। तो निकलते हैं यहाँ से, हमारा काम हो गया है वैसे। एंड ये लाइकन ड्रैगन है जिसको हम आज लेवल 100 पर लेके जाने वाले हैं। तो बाहर तो हम आ चुके हैं, अभी एक काम करते हैं, यहाँ से हम सीधा चलते हैं घर पर। तो उसके लिए हम वार्प स्टोन का यूज़ करने वाले हैं। तो ये रहा हमारा वार्प स्टोन एंड यहाँ से हम चलते हैं सीधा home. And we are back by adventure के बाद आ चुके हैं हम वापस से घर पर। एंड काफ़ी खतरनाक एडवेंचर था। वैसे मॉब्स इतने ज़्यादा खतरनाक नहीं थे जिनके साथ हमारी फाइट हुई थी, बट एटमॉस्फेयर काफ़ी ज़बरदस्त था। तो एक बार तो मैं यहाँ पर सारे आइटम्स सॉर्ट कर लेता हूँ।
तो पूरा lycan armour set and shield sword हाथ में लेने के बाद मैं बन चुका हूँ लाइकन किंग। एंड ये ना भाई मेरे को ना काफ़ी ज़्यादा कूल सा लग रहा है। आर्मर देखो आप, शील्ड देखो इसकी, उसके ऊपर लोगो देखो वुल्फ का। एंड ये ना बो है ना, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है इसके। ओके, बो के ऊपर भी वुल्फ का फेस है भाई, ये बहुत कूल है पूरा आर्मर सेट। बट इसको ना हम नहीं पहन पाएंगे, बट देखते हैं अगर कभी फाइट में पहनेंगे, क्योंकि बूट्स ना मुझे वो क्लाउड्स वाले ही सही लगते हैं भाई, उनमें जंपिंग काफ़ी ज़बरदस्त है एंड हमें फॉल डैमेज नहीं मिलता है। बट ये आर्मर सेट बहुत ज़बरदस्त है। तो we are officially lycan king. And सिर्फ एक चीज़ की कमी है, वो है हमारा लाइकन ड्रैगन। तो उसको हमें लेवल 100 पर लेके चलना है। तो इंक्यूबेट होने के लिए तो मैंने उसे पहले ही लगा दिया था, तो शायद से इंक्यूबेट हो गया होगा अब तक। तो, तो चल के देखते हैं एक बार। एंड ये हमारे तीन ड्रैगन एग हैं, उनको हम बाद में इंक्यूबेट करेंगे। तो लाइकन एग हमारा है इंक्यूबेट हो चुका है एंड अब करते हैं इसको हैच फटाफट से। एंड ओके, ये फीमेल है बट इसका नाम वैसे लाइकन ही रखने वाला हूँ, क्योंकि उसके अलावा मुझे और कोई नाम सूझ नहीं रहा है। तो लेवल 1 पे भाई ये ड्रैगन तो वैसे हमने देख लिया है अभी। तो एक काम करते हैं, इसको फटाफट से लेवल 100 पर लेके चलते हैं। एंड वेट, ये क्या हो रहा है भाई, ये कैसा बग है भाई, कैसा ग्लिच है ये, मेरे सारे चेस्ट गायब हो चुके हैं भाई। मैं आइटम निकाल पा रहा हूँ बट यहाँ पे चेस्ट ही नहीं दिख रहे हैं। चलो कोई नहीं, ठीक है जो भी है। अभी फटाफट से एक काम करते हैं, मैं इसको लेवल 100 पर लेके चलता हूँ ड्रैगन को एंड then देखते हैं कि यार ये कैसा लगने वाला है। इसी के साथ हमारा लाइकन ड्रैगन आ चुका है लेवल 100 पर एंड ये बहुत ज्यादा, ओ भाई कहाँ जा रहा है, रुक जाना भाई, देखने तो दे सही से भाई, उड़ गया यार ये तो। एक सेकेंड, इसको ना एक बिठा देते हैं यहाँ पे। एंड बैठा कैसे भाई, बहुत सही लग रहा है ये। तो एक और ड्रैगन जुड़ चुका है हमारी ड्रैगन आर्मी में। तीन एग्स हम भी हमारे पास और पड़े हुए हैं, वैम्पायर, ममी एंड ज़ॉम्बी। तो तीनों ही dragons काफ़ी ज़्यादा जो है खतरनाक होने वाले हैं, बट उनको हम और कभी इंक्यूबेट करेंगे एंड देन उनको लेवल 100 पर भी लेके जाएंगे। बट अभी बारी हमारे लाइकन को उड़ाने की। एंड ये ना ड्रैगन ठीक है, वैसे थोड़ा सा अलग सा ड्रैगन है, बट अभी ना मुझे तो अपना आर्मर देखने में मज़ा आ रहा है, क्या ही ज़बरदस्त आर्मर है। एंड गेम भी लेग हो रहा है थोड़ा थोड़ा सा, बट कोई नहीं, काफ़ी ज़बरदस्त रही आज की जर्नी, काफ़ी ज़्यादा एडवेंचर रहा आज का। तो लाइकन किंग हम बन चुके हैं एंड भाई मेरे को ये आर्मर सेट काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है एंड वो बो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो इन सभी को मुझे एन्चेंट भी करना है, तो वो हम करेंगे बाद में, कोई दिक्कत नहीं है। तो वीडियो कैसी लगी आप सबको बताना ज़रूर से। थोड़ा सा मुझे टाइम कम मिला था, मैं थोड़ा सा बिजी था, मैं तो लेट भी आई थोड़ी सी एंड 2-4 मिनट छोटी भी रह गई, बट कोई नहीं। आई होप कि आप लोगों को आज की जो है वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर से करना, क्योंकि ना हम और भी एक दो सीरीज़ मेरा प्लान में है कि यार मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।